हम लोग आज Bhagavad gita के चौथे अध्याय के बीसवें श्लोक को पढ़ रहे हैं। त्यक्त्वा कर्म फलासंगम। बहुत तेज बोल रहे हैं आप लोग, लग रहा है सुबह से खाया नहीं। त्यक्त्वा कर्म फलासंगम नित्यतृप्तो निराश्रयः कर्मण्यभिप्रवृत्तोऽपि नैव किंचित् करोति सः। शब्द के अर्थ बड़े स्पष्ट हैं। त्यक्त्वा मतलब त्याग कर, कर्म फलासंगम कर्म के फल की आसक्ति, यानी कि कर्म के फल को मैं भोगूंगा इसलिए कर्म कर रहा हूं, इस आसक्ति को त्यागते हुए नित्य तृप्त यानी आत्मा के ज्ञान में तृप्त होकर के निराश्रय है ऐसा व्यक्ति। आश्रय मतलब होता है, यहाँ पे आश्रय का अर्थ क्या है, हम कर्म के फल का आश्रय लेकर के कर्म कर रहे हैं, हमें कर्म फल प्राप्त होगा, इसी इंद्रिय तृप्ति प्राप्त होगी, इस भावना से युक्त होकर के व्यक्ति अगर कर्म करता है तो उसे आश्रय लेके करना होगा। इसका अर्थ निराश्रय मतलब कर्म फल क्या आएगा, लाभ होगा हानि होगी, इस पे वो व्यक्तिगत लाभ या हानि क्या होगी इस पे उसको विचार नहीं होता। कर्मण्य भी प्रवृत्त भी, अगर ऐसा व्यक्ति कर्म में प्रवृत्त भी है, कर्म करता भी है, तो भी नैव नहीं ही कभी भी किंचित करोति स, वह कुछ भी नहीं करता। वह सब कुछ करते हुए भी निश्चित ही कुछ नहीं करता, क्योंकि वह कर्म फल से आसक्त नहीं है। इसका उदाहरण हमने कई बार देना दिया गया है। आर्मी का जवान बहुत सारी गोलियां चलाता है, बहुत सारे लोगों को मारता है, लेकिन वह किसी को भी नहीं मारता। गवर्नमेंट भी मानती है कि इसने किसी एक भी व्यक्ति को मारा नहीं है। गवर्नमेंट भी मानती है कि बहुत से उग्रवादियों इत्यादि को मारा है, लेकिन इसने एक भी व्यक्ति को नहीं मारा है। ये बात समझ रहे हैं? उसको जेल से ना होती, उसको तो पुरस्कार दिया जाता है। और वही व्यक्ति अब घर में आकर किसी को मार दे, अपनी पत्नी को तमाचा मार देगा तो वो केस कर देगी, तो उसको जेल में जाना पड़ सकता है, है कि नहीं? तो इस प्रकार से हमें समझना चाहिए। ये बात देखिए केवल थ्योरी की नहीं है, मैं इस पर थोड़ा सा कठोर बोलने वाला हूं, आप लोग अपनी सीट बेल्ट बांध दीजिएगा। कि भक्त लोग, मैं ब्रह्मचारी की बात कर रहा हूं, ब्रह्मचारी आश्रम में रहते हुए अगर हम यह सोचें कि यह कर्म हमको बांध देगा जो कि भगवान की सेवा है, तो हम इस श्लोक को और पिछले सारे श्लोकों को बिल्कुल भी नहीं समझे हैं, खाली मुंडी हिला दी।
हाँ हम समझ गए। अभी मैंने एक भक्त को, मुझे भक्त बोले, अनेक प्रभु जी सेवा कर सकते हैं, प्रभु जी मुझे बोला गया है कि पैसे का लेन देन से दूर रहना है। तो मेरा चेहरा में सतोगुण की जगह थोड़ा रजोगुण आने लगा था, इतना क्रोध आने लगा। हमने कहा इतने समय से मैं क्या पढ़ा रहा हूँ आपको कर्म योग, क्या ये धन हम भगवान के लिए कर रहे हैं या गायों के लिए कर रहे हैं या हम अपने लिए कर रहे हैं? ऐसे स्वाभाविक सा उत्तर है, भगवान के लिए कर रहे हैं। तो इसमें यह सोचना कि पैसे का लेन देन मैं कर रहा हूँ, फिर आपने क्या सीखा, क्या, ये उदाहरण दिए क्यों रहे हैं? देखिए भागवत मतलब भक्त मतलब उसका जीवन भागवत होना चाहिए, उसका जीवन भक्ति होना चाहिए, है ना। फिर हमने कहा, फिर मैं उनको पूछा जो हम महाप्रसाद खा रहे हैं, उनके हाथ में महाप्रसाद था, उसमें पनीर सब्जी थी, तो हमने कहा ये इंद्रिय तृप्ति है कि ये भगवान की सेवा है? तो वहां तो कहेंगे भगवान की सेवा है, <laughs> वहां तो नहीं कह रहे कि पनीर क्यों जा रहा है, तो है, वो तो सही बात है, इंद्रिय तृप्ति नहीं है। आपको क्या लगेगा पनीर खा रहे हैं, कुछ खा रहे हैं, लेकिन तो भगवान का प्रसाद है, उसका प्रभाव बिल्कुल अलग है। या मुझे भी किसी ने पूछा कि भाई ये गायों की सेवा क्या भगवत धर्म तो है नहीं? हमने कहा भगवत धर्म नहीं तो महाप्रभु सनातन गोस्वामी को क्यों बता रहे हैं कि भाई तुम गायों की सेवा करो? इसमें लिखा है गायों की सेवा भी एक भक्ति है, एक अंग है भक्ति का। भगवान ने, भगवान ने स्वयं किया है, भगवान का लोक भी गोलोक कहलाता है। भगवान रोज शाम, सुबह से शाम तक गैयों को लेकर घूमते रहते हैं, गोपाल उनका नाम है, गाय इतना प्रिय है, तो तदीय सेवा में आ रहा है और उसको हम कोई कहे कि ये भागवत धर्म नहीं है, तो ये सब दिखाता है कि फिलोसफी की अंडरस्टैंडिंग ठीक नहीं है, हमको प्रैक्टिकली अप्लाई करना चीजों को। जैसे मैंने पहले भी उदाहरण दिया था, गुणन्नावा प्रभु सीमेंट के बैग गिन रहे थे। अब सीमेंट के बैग गिनना भक्ति है? बिल्कुल है, मंदिर के लिए गिन रहे हैं। अपने घर के लिए गिन रहे हो तो भक्ति नहीं है, लेकिन मंदिर के लिए गिन रहे हो तो नहीं। प्रभुपाद जी आप पढ़े होंगे Bhagavad gita में अभी आने वाला है कि व्यक्ति अपने लिए महल नहीं बनाए, लेकिन भगवान के लिए अगर मंदिर बनाता है बहुत सुंदर, तो उसमें उसे रहने का अधिकार है। आए क्यों बताइए?
आपने बताया था कि दक्षिण भारत के कोई संत थे तो उन्होंने चोरी करके मंदिर बनाया था और डकैती करके
हाँ, यस, डकैती करके, डकैती करवा, एक्चुअली डकैती की नहीं थी, उनसे चेले जो थे वो डकैत थे, तो जो डकैतों से पैसा लेकर के फिर उन्होंने रंगनाथ जी का मंदिर बनाया था।
करवाया था।
अब जो भी हो, खुद के चोर थे या जो नहीं दे रहे थे धन, जो भी रहा हो, मैं कल ही बोल रहा हूं कि किसी वस्तु का संबंध, देखो मा, क्या माया है ये समझ लेना चाहिए। जिस वस्तु का संबंध हम भगवान से नहीं देख रहे हैं वो माया है, उससे बचना चाहिए। अगर आप देख रहे हैं कि धन का उपयोग भगवान की सेवा में हो रहा है तो नहीं हो रहा, हरे कृष्ण, तो वह माया नहीं है, तो हम कर्मफल में आसक्त नहीं। ठीक है, हाँ पढ़ते हैं आगे अनुवाद। अपने कर्म फलों की सारी आसक्ति को त्याग कर सदैव संतुष्ट तथा स्वतंत्र रहकर वह सभी प्रकार के कार्य में व्यस्त रहकर भी कोई सकाम कर्म नहीं करता। समझ में आ रहा है तो गीता भूषण। यह श्लोक इस तथ्य को विस्तार से वर्णन करता है। जब बोल रहे हैं इस तथ्य को विस्तार से वर्णन करता है, मतलब पिछले श्लोक से कनेक्शन है कि कर्म करते हुए भी व्यक्ति अकर्म में स्थित रहता है, वह कर्म फल में नहीं बनता। कर्मों के फल के की आसक्ति को त्यागते हुए और भविष्य में प्राप्त होने वाले, शब्द नहीं यहाँ पे, प्राप्त होने वाले नित्य अनुभव से तृप्त रहते हुए अपने भरण पोषण के लिए किसी अन्य आश्रय को त्यागते हुए ऐसा योग्य व्यक्ति कर्म करते हुए भी कुछ नहीं, कुछ भी नहीं करता। इसको एक एक लाइन को समझने का प्रयास कीजिए। कर्मों की फल की आसक्ति, कर्मों के फल प्राय क्या होते हैं? स्वर्ग प्राप्ति या इस जगत में कुछ लाभ की प्राप्ति, तो उसकी आसक्ति को त्यागते, उसके लिए वो कार्य नहीं करता। एक और भविष्य में प्राप्त होने वाले नित्य अनुभव से तृप्त रहते हुए, इसका अर्थ क्या है? उसका लक्ष्य क्या है? जब आत्मा की शुद्धि हो जाती है तो आत्मा आध्यात्मिक आनंद की अनुभूति करता है। तो उसका जो कर्मों का लक्ष्य है वो क्या है? जगत के भोग नहीं, जो आत्मा का सुख है जो आगे प्राप्त होगा उससे वह तृप्त रहता है। ये लाइन थोड़ा समझना कठिन है। इस जगत की वस्तुएं प्राप्त नहीं हो रही हैं या नहीं हो रही हैं या नहीं हो रही, उससे कोई मतलब नहीं है। उसका गोल जो है, उसकी जो कह सकते हैं इंग्लिश में कहेंगे, his eyes are on the spiritual goal of, uh, spiritual bliss कह सकते हैं। ये बात आप समझ रहे हैं? ये सब बात जब तक नहीं समझेंगे तब तक भक्ति में हम टिक नहीं सकते। प्रभुपाद जी कहते हैं, अगर मैंने आपको बता दिया होता कि शुद्ध भक्ति प्राप्त करने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ेगी तो आप लोग भक्ति कभी करते ही नहीं। <laughs> ये दिक्कत है। It's not an easy task. शुद्ध भक्त मतलब भगवान उसके कंट्रोल में आ जाएंगे, उसके प्रेम के। तो वह है इस बात से तृप्त रहता है। और निराश्रय का अर्थ है कि भरण पोषण कैसे होगा, अरे भाई तुमने आश्रम ज्वाइन कर लिया है, ब्रह्मचारी आश्रम, बुढ़ापे में तुम्हारा कौन ध्यान रखेगा, ऐसी बातें लोग बोलते हैं। तो इस तरह की बातों से व्यक्ति को चिंता नहीं रहती। देखिए, जो माँ के गर्भ में ध्यान रख रहा है वो आगे क्या नहीं ध्यान रखेगा। तो आज भी, आज भी पनीर खिला रहा है, मतलब भगवान ही भेज रहे हैं प्रसाद, तो आगे भी खिलाएंगे भगवान, क्या दिक्कत।
हमारा भरण पोषण कौन करेगा, इसकी कौन गारंटी है? मैं तो बहुत सारे बूढ़े को देख रहा हूँ जिनके बारह बारह बच्चे थे और आज वो अकेले हैं, वो भी हमें गारंटी नहीं है।
यस, यस। तो ये जो, अरे फाइनली एक नंबर पॉइंट निकले। <laughs> तो पॉइंट ये है कि भरण पोषण करने वाले भगवान है। वस्तुतः बहुत सुंदर बात आदि पुरुष गुरु कह रहे थे कि अगर आप यज्ञ कर रहे हो तो भूखे मरने की तो कोई मतलब ही नहीं है। अगर हम भक्ति कर रहे हैं, जप कर रहे हैं, यज्ञ कर रहे हैं, प्रभु के लिए कुर्सी लेकर दी, अगर हम कोई यज्ञ कर रहे हैं, यज्ञमय जीवन समझ रहे हैं ना, क्योंकि हमारे जो आज हमारा जो भरण पोषण हो रहा है, जो भी कुछ है, वो देवताओं की व्यवस्था से हो रहा है, ना कि हमारे धन से। तो जब देवता, जब हम लोग यज्ञ करते हैं तो भगवान स्वाभाविक रूप से उनको आज्ञा दे देते हैं, भाई इनकी इस व्यक्ति की व्यवस्था अपने आप करना। बल्कि हम तो ये कहना एक तरह से गलत भी हो गया कि जो भक्ति करता है उसके भरण पोषण की व्यवस्था तो स्वयं भगवान करते हैं, स्वयं भगवान करते हैं।
इस प्रकार से चिंता नहीं करना चाहिए। यह आरुरुक्षु की स्थिति का वर्णन है जो लक्ष्य की प्राप्ति का इच्छुक है। आरुरुक्षु मतलब जो चढ़ रहा है योग पथ पे ऊपर, और जिसमें कर्म के अनुष्ठान के बहाने ज्ञान में निष्ठा को ही संपादित किया जाता है। कहने का अर्थ कि वह निष्काम कर्म कर रहा है, लेकिन उसका लक्ष्य क्या है? उसका लक्ष्य है कि मेरे, मुझे आत्मज्ञान प्राप्त हो, मुझे आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त हो, मेरा अनादि अविद्या नष्ट हो जाए, भगवान से मेरा संबंध जागृत हो जाए। इस चीज को आप और आसानी से समझ पाएंगे ग्यारह पचपन के आधार पर। मत कर्म कृन मत परमो मद भक्त संग वर्जितः। मेरे लिए कर्म करो, मत कर्म नहीं, मेरे लिए कर्म करता है ऐसा कहना चाहिए। मत कर्म कृन मत परमो, मुझे ही अपने जीवन का परम लाभ मानता है। इसका अर्थ क्या था कि मैं जो संबंध मेरा भगवान से है उसको जागृत करना ही उस भक्त, भक्त का मुख्य उद्देश्य। मत कर्म मत, मत कर्म कृन मत परमो मद भक्त, मेरे भक्त बनता है। मद भक्तो संग वर्जिता, यहाँ पे भी संग वर्ज शब्द आया था कि संग से दूर रहता है। तो संग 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 वर्जिता मतलब भौतिक आसक्ति से रहित और निर्वैर सर्वभूतेषु, सभी जीवों के प्रति वैरता के भाव से दूर रहता है, ऐसा व्यक्ति मेरे पास आता है। तो बड़ा स्पष्ट है कि विज्ञान है जिसको हमें समझना पड़ेगा। तो अब कृष्ण के लिए कर्म कर रहे हैं, अगर वह दिख रहा है तो फिर पीछे नहीं हटना चाहिए। मैं फिर से, मैं कल भरतपुर में था, कल संडे था क्या? हाँ, तो वहां पे एक आर्मी के व्यक्ति थे, उनको एक युद्ध में गोली लग गई थी। मैंने कहा जब आप उग्रवादियों पे गोली चला रहे थे तो कभी सोचते थे गोली कितने रुपए की आती है, <laughs> गोली लगी कि नहीं, गोली खत्म हो गई तो क्या, कुछ भी नहीं सोचते ना, एक के बाद एक मैगजीन लगाते हैं, चलाते जाते, कोई डर है? कहते नहीं प्रभु जी कोई डर नहीं, कोई डर नहीं था, खूब चला रहे थे। हमने कहा घर में आकर के एक भी गोली चलाओगे? कहते नहीं नहीं नहीं, वो क्यों चलाएंगे। तो अगर भगवान के लिए कोई कार्य है, ये आपको दिख गया तो फिर पीछे हटना ही नहीं, सोचना ही नहीं है, सीधे भगवान के लिए कुछ भी नहीं सोचना, कोई करना नहीं है। अगर नहीं दिख रहा है तो जिसके पास चश्मा है उससे पूछ लीजिए। मतलब मैं चश्मा नहीं, मैं, मैं कहने का मतलब है जिसको ज्ञान है इसका संबंध भगवान से क्या है वो बता देगा। इसीलिए गुरु की आवश्यकता होती है, क्योंकि आप कहीं कहीं देख रहे हैं कि संबंध है, कहीं कहीं देख रहे हैं संबंध नहीं, हम नहीं देख पाते। जैसे बड़े वही गुणानंद प्रभु का एग्जाम्पल, वो प्रभुपाद से पूछे, प्रभुपाद मैं सीमेंट के बोरे गिन रहा हूँ, बाकी लोग हरे कृष्णा कर रहे हैं। प्रभुपाद ने कहा यह भी शुद्ध भक्ति है, कि गुरु के माध्यम से कर रहे हैं। तो ये आवश्यक है कि हम समझें कि क्या है। नहीं तो आप देखिए, अभी प्रभु जी ने एक बार प्रश्न उठाया था कि अंत लास्ट का जो इंस्ट्रक्शन है सर्वधर्मान परित्यज, क्या ये सही बात है गीता में? बिल्कुल सही बात है, इसमें कोई गलत नहीं है। इस सारी भगवत गीता के बाद शास्त्री जी को दीजिए माइक, अर्जुन ने क्या किया?
करिष्य वचनम तव।
हाँ वो तो ठीक है, किया क्या फिर उसके बाद?
भगवान के, भगवान की प्रसन्नता के लिए युद्ध किया।
युद्ध किया? मैं तो सुना बाद में वो जप करने चले गए थे।
भगवान के जब प्रसन्नता रहती तो जब भी कर लेते ना, जब में रहते तो।
हाँ, लेकिन भगवान ने उनसे कहा, उनसे चाहते थे कि वो युद्ध करें, तो भगवान खुद ही युद्ध कर लेते, उनकी अर्जुन की युद्ध कराने की क्या जरूरत?
हाँ।
भगवान तो सर्वशक्तिमान है। आपको याद है ये सब प्रश्न हम चौथे अध्याय की शुरुआत में कर चुके हैं। भगवान तो सबको मार देते, खत्म होता, क्या दिक्कत? उत्तर दीजिए गीता के आधार पर।
एक टाइप से भगवान ने मारा, बस अर्जुन एक, आ, एक निमित्त थे।
एक टाइप से मैं कहूँ सीधे सीधे भगवान कृष्ण पर चक्र चला देते, मार देते, तो अर्जुन को लगाने की क्या जरूरत थी?
हाँ, एक और निमित्त मात्र थे।
हाँ, और दूसरा उसी तरह से आप जानते हो कि अमृत महोत्सव महाराज बोलते हैं कि भाई सारा कुछ तो भगवान ही कर रहे थे, देवताओं को क्यों लगाए? तो महाराज बोलते हैं कि भगवान ऐसा नहीं, भगवान सब, भगवान सब कुछ करते रहे और भक्त बैठकर गांजा पिए। <laughs> ऐसा नहीं है। तो भक्तों को भी कुछ करना होता है। बस यही देखना है कि अभी प्रभुपाद बहुत सुंदर बातें बोलने वाले हैं, आप ध्यान से देखिएगा कि जितना हम अपने आप को इंस्ट्रूमेंट के रूप में देख पाएंगे उतना ही कोई भी भगवत संबंधी कार्य करने में हिचक नहीं होगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। जितना हम अपने आप को इंस्ट्रूमेंट के रूप में देख पाएंगे। अब वो तकलीफ ये है कि हम अपने आप को इंस्ट्रूमेंट के रूप में देख पा रहे हैं या नहीं, इंस्ट्रूमेंट समझ रहे हैं, निमित्त के रूप में देख पा रहे हैं या नहीं देख पा रहे। इसके एक प्रार्थना कर सकते हैं, इंग्लिश की प्रार्थना है, please make me a humble instrument of your compassion. समझे इसका अर्थ? किसको समझ में आया? थोड़ा व्याख्या कीजिए। Make me a humble instrument of your compassion. Compassion मतलब दया।
अपनी दया का एक यंत्र बनाए मेरे को।
तो आपने अनुवाद किया, मैं इसका अर्थ पूछ रहा हूं। आपकी कृपा, भगवान की कृपा भक्तों के माध्यम से होती है, तो मेरे माध्यम से आपकी कृपा दूसरों तक पहुंचे, लेकिन मैं उसका कोई क्रेडिट नहीं लूं कि मैंने इनको भक्त बनाया है, इनको मैंने, और बहुत बहुत लोग बोल भी सकते हैं प्रभु जी आपके प्रवचन से हमको बड़ी प्रेरणा मिली है, ये है वो है, लेकिन उसका मैं क्रेडिट नहीं लूं। बहुत सुंदर प्रार्थना है गुरु महाराज की, सुना था मैंने, make me humble instrument of your compassion. ये प्रार्थना हम रोज ही कर सकते हैं। ये सब वो, वो किस तरह से होगा, किसी भक्त को हम प्रसाद दे सकते हैं, किसी को हम प्रवचन दे सकते हैं, किसी को हम कोई व्यवहार अच्छा लग सकता है, हो सकता है कीर्तन सुनकर के वो आकर्षित हो जाए, किसी तरह वह कृष्णोन्मुख हो जाए, ये बात भगवान का नाम हम दे सकें किसी को किसी भी तरह से। जैसे कि इस ग्रुप में चाइनीज लोग जुड़ रहे हैं, अभी मुझे पता नहीं कि क्यों जुड़ रहे हैं और <laughs> उसका क्या, उसका क्या उद्देश्य है भगवान का मुझे नहीं पता, जबकि उसमें लिखा भी है हिंदी में। एनीहाउ, इसी के द्वारा विकर्म अथवा काम्य कर्म के बंधकत्व के स्वरूप को समझना चाहिए। देखिए यहाँ पे काम्य कर्म और विकर्म के बारे में भगवान ने अधिक नहीं बताया है, लेकिन निष्काम कर्म के बारे में बता करके समझ लेना चाहिए कि जो काम्य कर्म है वो बंधन करने वाला होता है, इसलिए विकर्म को काम्य कर्म कहा जाता है। तात्पर्य पढ़िए, दाशरथी प्रभु पढ़िए।
कर्मों के बंधन को से इस प्रकार की मुक्ति तभी संभव है जब मनुष्य कृष्ण भावना भावित होकर कार्य कृष्ण के लिए करे। कृष्ण भावना भाव
क्या अर्थ है इसका? कृष्ण भावना भावित होकर कार्य कृष्ण के लिए करे। अर्थ बड़ा स्पष्ट है, लेकिन बोलने से थोड़ा और क्लियर होता है। क्या अर्थ है?
जैसे सब कुछ जो है कृष्ण का ही समझकर अपने अपने, अपने आप को भगवान का दास समझकर जो भी कार्य करे वो कृष्ण की प्रसन्नता के लिए करे।
हम्म यस, ये हम लोग बात उसको बहुत हल्का लेते हैं, लेकिन ये बहुत गंभीर चीज है। We have to first situate ourself in our constitutional position कि हम क्या कर रहे हैं। प्लीज इसको जप के समय जरूर याद रख लीजिए, बाकी समय याद रखे या नहीं रखे। आज ही मैं विचार कर रहा था कि जप बहुत सीरियस चीज है। अगर मान लीजिए मैं किसी भी व्यक्ति के पास जा रहा हूं, कोई भी व्यक्ति हो, और उसको ये लगे कि ये मुझे सहन करने के लिए आए हैं, मतलब मैं ये, ये प्रदर्शित करता हूँ कब ये सब, ये खत्म होकर मैं वहां से भागूंगा, then I can never develop a relationship with that person. कभी भी मेरा संबंध उससे इंप्रूव नहीं हो सकता। तो भले हम सोलह माला कर रहे हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि सिक्सटी फोर कर रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, लेकिन उसमें हमारा, हम भगवान से अपने संबंध को जागृत करने का प्रयास कर रहे हैं वापस। वेरी बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अपने आप को सिचुएट करना कि मैं भगवान का दास हूँ। भूलना चाहिए कि मैं यहाँ, यहाँ का ये हूँ, वहां का वो हूँ, कुछ भी नहीं। एक भगवान का छोटा सा अंश हूँ और उनकी सेवा करने का प्रयास कर रहा हूँ। ये, ये चीज हर जगह होनी चाहिए, ये हर जगह होनी चाहिए कि मैं कुछ भी ये दिख, ये अगर सबसे अच्छा होगा कि ये चेतना पूरे दिन हर कार्य में लगे। इसको थोड़ा और आगे विस्तार करें तो मान लीजिए मैं प्रभु जी से डील कर रहा हूं, तो मैं ऐसे डील करूं कि इससे कृष्ण प्रसन्न हो, तो हम कितनी आसानी से अपराध से बचेंगे। मेरी डीलिंग ऐसी हो, मेरे सामने जो व्यक्ति आया है, मेरी डीलिंग ऐसी हो कि भगवान उससे प्रसन्न हो। कठिन हो गया नहीं? ये कठिन है, बहुत कठिन है। अगर हम थोड़ा सा भी सचेत हो जाए, किसी भी भक्त या किसी भी व्यक्ति हो, एक्चुअली किसी भी व्यक्ति से मेरी डीलिंग्स ऐसी हो कि भगवान उससे प्रसन्न हो। अब मैं थोड़ा सा क्विज करूंगा, कैसी डीलिंग्स होनी चाहिए हमारी सबसे से भगवान प्रसन्न हो। भगवान अपने दास से, अपने दास से किस प्रकार का व्यवहार चाहते हैं अन्य लोगों के द्वारा। और श्लोक भी कोट कर देंगे तो आपको एक टॉफी मिलेगी। <laughs> माइक पे बताइए, माइक पे बताइए।
इंस्ट्रक्शन का जो
चलिए, श्लोक हो या कोई भी, आप उसका ऐसे ट्रांस,
एसेंस पता नेक्टर ऑफ इंस्ट्रक्शन में बोले जो एक कृष्ण का नाम लिए हैं उसको सम्मान की दृष्टि से, जो, हाँ मन से सम्मान करना, जो दीक्षा लिए हैं उसको प्रणाम करना चाहिए, और जो भजन में लगे हुए हैं और निंदादि से शुद्ध है उनका संग लेना चाहिए,
हाँ, मन से सम्मान देना चाहिए, यस, प्रणाम करना चाहिए। निंदादि शून्य है, उन, उनका संग करना चाहिए, ये बात। और सामान्य, ये तो चलिए भक्तों से हो गया, और सामान्य लोगों से कैसे बर्ताव करना चाहिए?
उनको भी भगवान का अंश समझ के उनसे भी आदर का भाव रखना चाहिए, उनको मन से या वचन से कोई उद्वेग नहीं करना।
आदर भावना चाहिए। अच्छा, एक बात, उसके बाद अच्छा भाई सही उत्तर है। और मध्यम अधिकारी क्या लक्षण है?
वो जो अ, जो कृष्ण के द्वेषी है उनसे वो दूर रहते हैं और इनोसेंट लोग हैं जो उनको कृष्ण भावनामृत में जोड़ना चाहते हैं। मतलब
और दो और गुण है,
हाँ, और भक्तों से प्रीति रखते हैं।
और एक और गुण है,
एक है, हाँ, भगवान से वो तो है।
भगवान से प्रेम करते हैं। ये, ये कम प्रभुपाद बोले भगवत धाम जाना चाहते हो तो कम से कम मध्यम अधिकार में आओ, और इसका हम अभ्यास कर सकते हैं, इज़न्ट इट? भगवान से प्रीति जागृत करने का प्रयास करें, भक्तों से मैत्री करें, दूसरे लोग जो इनोसेंट है उनको प्रीचिंग करने का प्रयास करें, जो भी सुनना चाहते हैं या किसी भी तरह से भक्ति स्वीकार करना चाहते हैं, और जो द्वेषी हैं उनको द्वेष ना करें। यस
कम से कम इतना तो जरूर करे कि जो व्यवहार उसे अपने लिए पसंद नहीं आया सब उसके साथ ना करे।
यस, ये भी बहुत ये बहुत नहीं, इतना नहीं, ये बहुत बड़ी बात है।
ये नॉर्मल इतना तो जरूर करे।
आप कभी सोचो हमें थोड़ा सा भी कोई, कोई कठोर बोल देता हमें कितना खराब लगता है। तो ये भी सोचना चाहिए कि दूसरों को ना करे। ये सब चीजें कृष्ण भावना भावित होकर कार्य, कार्य करने के अंदर अंतर्गत ही आ जाते हैं। Dealings with others. Yes,
Krishna भावना भावित व्यक्ति भगवान के शुद्ध प्रेम वश ही कर्म भगवान के शुद्ध प्रेम वश ही कर्म करता है।
ये बहुत सुंदर लाइन है। देखिए, मैं कल ही, अ, हमारे भक्त हैं, उनके घर में कार्यक्रम करने गए थे, तो माता जी और प्रभु जी गए थे हमारे साथ में। तो मैंने माता जी से पूछा, माता जी जब आप बच्चे पाल रही थी तो कभी घंटे गिनती थी? तो माता जी ने क्या उत्तर दिया? घंटा गिनना समझते हैं? इतनी देर मैंने इसको दूध पिलाया है, इतनी देर मैंने इसे रोटी खिलाई है।
कभी नहीं गिनते।
कोई माँ गिनती है? दशरथ प्रभु क्यों नहीं गिनती?
उनको प्रेम है, उनको अच्छा लगता है, उनको प्रेम है, वो अपना मानती हैं उनको,
हाँ, ये बिल्कुल सही उत्तर है। इसको और संस्कृत के शब्द बताइए, बिल्कुल सही बोल रहे हैं। ममत्व की व्यक्ति मेरा है।
ममत्व।
तो जब हरि नाम आप करेंगे, रियली अच्छे से हरि नाम कर रहे हैं, तो भगवान से ममत्व होता है। उस ममत्व के आधार पर ममता, ममत्व सब माँ के ही संबंध में आ रहा है। ममत्व, कृष्ण के लिए मुझे कुछ करना है, ये अपने आप ही आता है। आप घंटे नहीं गिनते उसमें कि मेरा छह घंटा हुआ कि पांच घंटा हुआ, क्या, कुछ तो करना है, वो आप बिना करे रह नहीं सकते आप कृष्ण के, कुछ ना कुछ करेंगे। ये चैतन्य महाप्रभु बोले, कृष्ण मंत्र क्षमा कीजिएगा, हम्म, कृष्ण ईश्वरपुरी पाद बोले, कृष्ण मंत्र एत स्वभाव जय जपे कृष्ण प्रत्यय उपजाए। जो भगवान का नाम जप करेगा वो भगवान की सेवा करना चाहता है, कुछ कुछ तो करना चाहता है, जो वो कर सकता है वह करना चाहता है। ये नहीं कि जो दूसरा कर रहा है वो करना चाहता है, लेकिन वो कुछ जरूर करना चाहता है। और कोई कुछ नहीं करना चाहता है तो उसे सोचना चाहिए कि कुछ तो गड़बड़ है। देखिए, मैं इसमें, मैं यहाँ पे उपस्थित किसी भक्त पे कोई कटाक्ष नहीं कर रहा कि आप, मैं एज एन अथॉरिटी नहीं बोल रहा हूं, आप खुद हृदय में सोचो कि मैं, आप कृष्ण के लिए इस जीवन में क्या करना चाहते हो। प्रभुपाद जी से एक बार उनके शिष्य आए शुरुआत में, बोले, तो प्रभुपाद जी बोले मैं, मैं आपको कैसे प्रसन्न कर सकता हूँ? प्रभुपाद बोले आप क्या करना चाहते हो? जैसे प्रभुपाद के एक शिष्य थे, वो मूर्ति बनाते, जो डायरामा देखते हैं ना, तो सुबह से शाम तक वो डायरामा ही बनाते रहते थे, उनको बड़े प्रसन्नता होती थी भगवान के लिए। एक कोई भक्त धन लेके आ रहे हैं, कोई भक्त मंदिर का कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। वह ये जीवन में हमने देखना है कि मुझे कृष्ण के लिए क्या करना है।
ये बहुत आवश्यक है। ये वर्णाश्रम की तरह से नहीं बोल रहा हूँ, भगवान भगवत प्रेम के आधार पर करना चाहिए कि मुझे मेरा प्रोजेक्ट क्या है, मैं कृष्ण के लिए क्या करूं। वस्तुतः आप जानते हो प्रभुपाद जी इसको बड़ा स्पष्ट रूप से बोलते हैं कि सेवक का अर्थ ही है कि स्वामी के कष्ट को दूर करे। और भगवान कष्ट क्या है? ऐसे तो भगवान सदानंद घन है, फिर भी कुछ कष्ट है भगवान का। क्या कष्ट है?
कि जितने भी जीवात्मा है वो बहिर्मुख हैं, वो उनके सम्मुख हो जाए, उनके पास आ जाए।
यस। अब उसमें हम कहाँ फिट होना चाहते हैं? चाहे एक भी व्यक्ति को आपने सिंसियरली नाम जप करने वाला बना दिया तो भगवान का बहुत आशीर्वाद आपके ऊपर। अब उसमें जितना हम उसमें संलग्न होंगे, जितना अपने को हम प्रयास करेंगे, उतना ही हम भगवान को और प्रिय हो जाएंगे। ये हमारी साधना है, मान के चलिए। मैं नहीं बोल रहा हूं, भगवान स्वयं इस बात को बोलते हैं, इस ज्ञान को दूसरों को जो देता है वह पराभक्ति को प्राप्त होगा, है ना। भगवान बोलते हैं कि कुछ तो हृदय, किसी के हृदय में आ रहा है कि मुझे कुछ करना है। हाँ, मुझे रोज नौ बजे प्रसादम खाना है और तीन बजे तो सबसे पहले आगे जाके बैठना है और नौ पर रात में नौ बजे मेरा दूध मिल जाना चाहिए और मैं सो जाऊंगा बस। <laughs> ऐसा तो ठीक है, लेकिन इसके आगे भी बढ़ना चाहिए, ये होना चाहिए। यस।
फलस्वरूप उसे कर्म फलों के प्रति कोई आकर्षण नहीं रहता, यहाँ तक कि उसे अपने शरीर निर्वाह के प्रति भी कोई आकर्षण नहीं रहता, क्योंकि वह पूर्णतः कृष्ण पर आश्रित रहता है।
तो क्या हमें शरीर का ध्यान नहीं रखना चाहिए?
और ज्यादा रखना चाहिए कृष्ण की संपत्ति समझकर।
ज्यादा रखना चाहिए।
<laughs> मतलब एक भक्त ने बताया था मुझे कि आप, क्योंकि अपनी प्रॉपर्टी हो तो अपनी प्रॉपर्टी को तो आदमी केयर में कम रखता है, लेकिन अगर मैं आपका मोबाइल आपका दूँ तो आप ज्यादा, क्योंकि दशरथी प्रभु का ये मोबाइल है, गायब ना हो जाए।
ये गलत नहीं बोल रहे हैं। Exactly. Yes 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 yes, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि अपने शरीर को आप किसका देख रहे हो, किसका देख रहे हो? कुछ कहना चाहते हैं शास्त्री जी? यस।
गोस्वामियों के अतिम देखते हैं, जीवन में देखते हैं, उतना ज्यादा टू मच नहीं मतलब टेक केयर करते।
प्रभुपाद जी के जीवन में क्या देखते हैं?
प्रभुपाद जी भी तो बहुत ज्यादा कहा, इतना हार्ट,
डेढ़ घंटा प्रभुपाद रोज मसाज करते थे, करवाते। प्रभुपाद जी इसको बोलते हैं, आ,
मगर उतना ऐसे हेल्थ की दृष्टि से देखेंगे उतना ओल्ड एज थे, दो बार हार्ट अटैक भी आया था, फिर भी तो प्रचार
ये भक्ति नहीं रोकना एक अलग चीज है, लेकिन शरीर के स्वास्थ्य का ध्यान न रखना एक अलग चीज है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। अपने पास वो शरीर से आसक्त नहीं है, वह सेवा से आसक्त है। और दूसरा भक्ति विनोद ठाकुर जी की बात है कि जानते हैं हम, बात यह कि सिद्धांत तो हम चर्चा कर लेते हैं, लेकिन प्रैक्टिकल लेवल पे हम कहाँ पे आते हैं। अगर जरा सा भी सर दर्द होगा तो मैं कहूंगा मंगल आरती नहीं जाऊंगा, पेट दर्द होगा तो मैं जप नहीं करूंगा। ये तो हम सबकी स्थिति है कि नहीं है ही, स्वाभाविक, स्वाभाविक सी बात है। और फिर दूसरी तरफ मैं कहूँ गोस्वामी के लेवल, हाँ ये स्थिति आ जाए कि देह स्मृति नहीं जार संसार बंधन कहाँ तार, तो ठीक है, आपको याद ही नहीं कि हमारा देह है कि नहीं, वो तो अलग बात है। प्रहलाद महाराज के स्तर पर नहीं है। एक बात मैं बोलते रहना चाहूंगा, भले ही आप स्वीकार करो या ना करो, लेकिन जो व्यक्ति जिसका जो अधिकार होता है, जब वो उसके अनुसार कार्य करता है, मेरी वाणी नहीं है, भगवान कृष्ण की वाणी है ग्यारहवीं स्कंद, उसके लिए वही करना ठीक रहता है।
करना
अगर हम भूख से परेशान होते हैं तो हम माधवेंद्र पुरी पाद की तरह अगर नहीं कर सकते, नहीं कर सकते मतलब नहीं कर सकते। और आपको अगर नाम में इतना रस आ रहा है कि सोलह क्यों, सोलह हजार क्यों नहीं, आपको याद ही नहीं रहेगा कि अरे कब खाया था लास्ट टाइम। जो कार्य हमें करने में बहुत कठिन लगे वो हमारे अधिकार के बियॉन्ड है। अगर हम कहें कि हम अब खाली ते-, तीन दिन में एक बार मट्ठा पियेंगे तो आप समझ सकते हैं कि वो हमारा अधिकार नहीं है। वो तो फिर गुरु वैष्णव से चर्चा कर, कर लेना चाहिए, प्राय इस प्रकार से नहीं होता। तो ये चीज है। यहाँ बोला जा रहा है आकर्षण नहीं होता। अब आकर्षण लोगों का शरीर निर्वाह के लिए क्यों होता है, आप बताइए दशरथ प्रभु।
क्योंकि वो भोग करना चाहते हैं, वो अट्रैक्ट करना चाहते हैं दूसरों को।
भोग करना चाहते, यस,
भक्त भगवान को अट्रैक्ट करने के लिए वो अपने अपने शरीर को रखता है।
बस। अब ये नहीं कि भक्त लोग नया नया स्वेटर, नई नए वस्तुएं पहने, एक शॉल है तो छह शॉल खरीद ले, आज मंडे को ये पहनूंगा, ट्यूसडे को ये पहनूंगा, बीड बैग मैच करना चाहिए मेरे कुर्ते से, ये सब हम देख रहे हैं होते हुए, ऐसा था ना आगे। यह सब जो है शरीर का आकर्षण बढ़ाने वाली वस्तु।
परम पूज्य राधा गोविंद महाराज जी बता रहे थे, उनके एक भक्त जब बीमार पड़ गए तो वो कह रहे थे कि ये शरीर नाव की तरह है, इसको हमें बहुत ज्यादा डेकोरेट नहीं रखना है, लेकिन इतना भी नहीं करना कि इसमें छेद हो जाए, क्योंकि छेद हो गया तो <laughs> फिर आप कैसे पार कर पाओगे।
यस, बहुत अच्छा बात है। यस यस, हाँ, ये, ये बात हमने कितने सारे सीनियर डिवोटीज को भी देखा है जो अपने शरीर का ध्यान रखते हैं भगवान की सेवा के लिए। ठीक, देखिए हम जब कस के बीमार पड़ जाते हैं तब हम सारी फिलोसफी भूल जाते हैं। क्यों महाराज जी, आप बीमार पड़ गए थे तब क्या सोच रहे थे आप? तब, तब, तब जब तो कर रहे थे, लेकिन जब अच्छा हो रहा था आपका। आप खुद सोचो, ईमा-, ईमानदारी से बोलो, जब बुखार हो जाता तो जब में हमको रुचि होती है क्या? बताइए, माइक पे बताइए, आपको ज-, जब में रुचि होती है जब बुखार हो जाता है?
ठीक तो अभी भी नहीं है प्रभु जी, <laughs> ना बुखार में थे मगर
नहीं, ऐसा तो नहीं कह सकते। जब हम लोग स्वस्थ रहते हैं, जब एकाग्रता से जब करते हैं तो हमको टेस्ट होता है, ऐसा तो नहीं कह सकते।
हाँ, तो
लेकिन वो जो शरीर बंधन है भाई, ईमानदार होने में क्या दिक्कत है? शरीर अभी हमको परेशान करता है, अगर पाँव में कांटा चुभ जाए तो हमें दिक्कत होती है, भले ही हम शरीर नहीं है, लेकिन इतना स्वीकार करने में क्या तकलीफ है कि अभी हम पूरी तरह शरीर की चेतना से बाहर नहीं है।
योग करो योग करो, मैं नहीं करता था, और मैं दस पंद्रह मिनट भी मंदिर में नहीं बैठ पाता था, इतना बैक पेन होता था मुझे।
हाँ,
छह सात साल पहले प्रभु जी को भी याद होगा कि मैं नहीं बैठ पाता था।
यस,
फिर मैंने थोड़ा किया अपना, और आज मैं अच्छा बैठ पाता हूँ।
पहले, पहले प्रभु जी शरीर नहीं थे, अब शरीर हो गए।
नहीं नहीं, शरीर नहीं, मतलब
<laughs> अब शरीर हो गए। नहीं, हम लोग इस बात को समझ नहीं पाते हैं।
है कि नहीं तो।
मैं भी, मैंने देखा हम लोग समझ नहीं पाते हैं कि अगर हमारा शरीर ठीक नहीं है तो हम भक्ति ठीक से नहीं कर पाएंगे। ये बात है। जैसे माइक ठीक से नहीं होगा तो हम रिकॉर्डिंग ठीक से नहीं कर पाएंगे। वेरी अब ठीक है, नहीं समझ में आ रहा तो मत करिए, ठीक है, क्या कह सकते हैं। लेकिन यह चीज हमारे हमको प्रभावित करता है। सर, भाव के स्तर तक शरीर का ध्यान रखना है, श्रील भक्ति ठाकुर जी बोलते हैं। भाव के स्तर पे हैं आप लोग क्या? ठीक है, नहीं है, मुझे पता है। तो भाव के स्तर पे नहीं है तो शरीर का ध्यान रखना पड़ेगा। और नहीं तो आज ऐसा करिए, बारह बजे सोइएगा और दो बजे उठ जाइएगा, एक दिन दो घंटा सो जाइए, फिर देखिए कैसे माला होता है। इतना तो इसमें कोई डिस्कशन की पॉइंट ही नहीं है।
सोने के बाद भी होता नहीं तो।
<laughs> तो कष्ट होता है, तो इसीलिए भगवान आगे बोल रहे हैं युक्त हार विहारस्थ। क्यों बोल रहे हैं युक्त हार विहारस्थ युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नावबोधस्य योगो भवति दुख। Regulation is very important in Krishna consciousness. अब उसका जो सिद्धांत ही है हर एक के लिए अलग अलग हो सकता है, लेकिन आप स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रखेंगे तो दिक्कत है। याद है महाराज जी बोल रहे थे वृंदावन चंद्र महाराज भक्ति सिंधु क्लास में, एक भक्त थे हैं, स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रखते थे, फिर दो महीने के लिए भक्ति नहीं कर पाए। आप बोल रहे ये चीज ध्यान रखने वाला उसका वो, वो जो वो सिद्धांत ही है, प्रिंसिपल ये, डिटेल्स अलग अलग हो सकते हैं, कौन कैसे अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखता है। यस,
वह न तो किसी वस्तु को प्राप्त करना चाहता है और न अपनी वस्तुओं की रक्षा करना चाहता है। वह अपने पूर्ण सामर्थ्य से सामर्थ्य से अपना कर्तव्य करता है और कृष्ण पर सब कुछ छोड़ देता है।
ये लाइन बहुत अच्छी है। जब हम लोग अपने कार्य कर रहे हैं भगवान की सेवा के भी, तो ये नहीं सोचते थे ये करने वाले तो कृष्ण ही है, मैं तो एक चम्मच मात्र हूं, अब अच्छा हो या नहीं हो उसमें कोई मतलब नहीं है। उसको जो आपका प्रयास है उसमें पूरा आपको शक्ति लगानी है, चाहे वो नाम जप हो, चाहे भागवत प्रवचन हो, चाहे कोई भी सेवा कर रहे हैं, लेकिन उसका फल क्या प्राप्त होगा उस पे हमें वो भगवान पे छोड़ देना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत बार लोग जब जप करते हैं कहते हैं हमको रचन रुचि नहीं मिल रही है, ये नहीं हो रहा है, वो नहीं हो रहा है। और कभी कभी देखेंगे अकस्मात हमको बहुत अच्छा लगता है हरि नाम करने में, कुछ भी नहीं किया हमने और अकस्मात प्राप्त होने लगता है। तो ये ध्यान देना चाहिए, इसको प्रकाशित करने वाले भगवान हैं, हमें उनके ऊपर छोड़ देना चाहिए कि वह उसका फल देंगे। फल तो मिलता ही है भक्ति का, ऐसा कोई कार्य करेगा उसमें फल प्राप्त नहीं होगा ऐसा हो ही नहीं सकता। लेकिन अभी प्रत्यक्षतः कौन सा फल प्राप्त हो रहा नहीं हो रहा, उस पर व्यक्ति को चिंता नहीं करना चाहिए। जीव गोस्वामी जी उदाहरण को देते हैं कि कुछ लोग गंगा जी के तट पर बालू छानते हैं, उसका उद्देश्य क्या होता है? सोना प्राप्त करना। तो छानते छानते प्राय कुछ नहीं मिलता, बालू ही छन जाती है, लेकिन कदाचित उनको थोड़ा सा सोना प्राप्त हो जाता है। उसी प्रकार से साधक को लगे रहना चाहिए। इसको भगवान आगे भी बोलेंगे आठ छठे अध्याय में कि परेशान मत हो जाओ, छोड़ मत दो भक्ति को या योग के प्रोसेस को, तो तभी तुम्हें सिद्धि प्राप्त नहीं हुई। कभी अच्छा लगेगा कभी नहीं लगेगा, उससे कोई मतलब नहीं है। अपना जो रोज का नियम है वो करते रहना चाहिए। कुछ कहना चाहते?
रमाकांत प्रभु जी बता रहे थे कि परमार्थ के कार्य जो है वो सफल होते ही होते हैं। जो भी हम परमार्थ के कार्य करते हैं तो वो सफल होता ही है।
हाँ, परमात्मा भगवान के लिए जो भी कार्य है उसमें कोई निष्फलता नहीं।
हमारे
अमोघ भगवत भक्ति, भगवान की भक्ति अमोघ होती है। कुछ कहना चाहते चाहते नहीं? हाँ,
ऐसा ऐसा अनासक्त व्यक्ति शुभ अशुभ कर्म फलों से मुक्त रहता है। अतः कृष्ण भावना अमृत से रहित कोई भी कार्य कर्ता पर बंधन स्वरूप होता है और विकर्म का यही असली स्वरूप है, जैसा कि पहले बताया जा चुका है।
अभी हमने टीका में पढ़ा था ना, विकर्म ही काम कर्म ही विकर्म कहलाता है। क्यों कहलाता है गुरु जी?
नहीं नहीं, माइक आपके हाथ में है, आपको पूछना है, इसलिए बात बहुत कभी कभी मुझे लगता है बहुत सिंपल सी बात है, लेकिन शायद हमने उसको रजिस्टर नहीं किया।
क्या पूछा आपने?
ये विकर्म को विकर्म, काम्य कर्म को विकर्म क्यों कहा जा रहा है? काम्य कर्म क्या होता है?
मतलब काम कर्म, अपने लिए कर्म करना। हम्म, सकाम कर्म, हाँ, क्योंकि वो जितना ज्यादा हम करेंगे हम वो भोग में बनते चले जाएंगे, वो हमारा जो है पुनरावृत्ति कराता चला जाएगा, वो हमारे को
हाँ, अब का, सकाम कर्म करना भोग के लिए, तो उसे विकर्म क्यों कहा गया? यस यस, वेरी गुड, अपने स्वरूप को हम भूलते चले जाएंगे। गुड, ठीक। एक श्लोक और देखेंगे। निराशीर्य निराशीर्यत चित्तात्मा त्यक्त सर्व परिग्रह शारीरं केवलं कर्म कुर्वन्नाप्नोति किल्बिषम्। निराशी बड़ा स्पष्ट है। आशा समझते हैं आप? आशा समझते हैं तो निराशा कोई आशा है, निराशी इसकी कोई इस जगत में भोग आशा नहीं है। देखो इतना तो समझ में आ रहा होगा आप में से कोई भी व्यक्ति यहाँ पे स्वर्ग नहीं जाना चाहता, जाना चाहता है? अच्छा, महाराज लेकिन कहते हैं स्वर्ग नहीं जाना चाहते हो लेकिन अमेरिका जाना चाहते हो। <laughs> कहता है वैकुंठ नहीं जाएंगे लेकिन अमेरिका जरूर चले जाएंगे। तो लेकिन वस्तुतः स्वर्ग जाने की इच्छा तो नहीं है। अब आप ये बताइए कि क्यों नहीं है, इसमें कोई कठिन बात नहीं, क्यों नहीं है स्वर्ग जाने की इच्छा?
स्वर्ग, क्योंकि शास्त्रों से पता चला कि वहां का भी सुख क्षणिक है, वहां भी जो है वो राग द्वेष वगैरह जो है, है ही।
यस यस, वेरी नाइस।
तो
अपने गंतव्य का या हम जिस प्रोडक्ट को बाय कर रहे हैं उसके लिए खरीदना चाहते हैं कोई प्रोडक्ट, तो उसके गुण और दोष को देख लेना चाहिए। कॉस्ट टू वैल्यू रेशियो समझ, इसकी, इसका प्राइस ये है और उसकी वैल्यू ये है। ये व्यक्ति अंदाजा लगा करके सेलेक्ट करता है ना, ये चीज अच्छी है, इसकी अच्छी है। कस्टमर रिव्यूज देख लेता है। तो ये भगवान शास्त्र के द्वारा हमें रिव्यू दे देते हैं कि इसके, इसकी रेटिंग बहुत लो है, ये बहुत जल्दी सहिष्णु है, सहिष्णु समझते हैं, क्षणभंगुर है, बहुत थोड़े समय के लिए। और हम समझ रहे हैं कि हम आत्मा है, हमें शाश्वत स्थान चाहिए। तो बार-बार शास्त्र सुनने से व्यक्ति इन चीजों से विरक्त हो जाता है। ये श्रवण का इस मामले में बहुत प्रभाव होता है। हृदय में है आसक्ति हमारी, क्या कहते हैं उसको, पूजा, लाभ, प्रतिष्ठा इत्यादि की, लेकिन जब हम बार-बार सुनते हैं कि हम आत्मा हैं और जो कि सत्य बात है और इसका कोई संबंध नहीं है, तो धीरे-धीरे इसकी आसक्ति भी समाप्त होती है। मेरा कहने का अर्थ है हमारा विवेक डेवलप होता है। हमने पहले भी शब्द यूज किए थे, सद असद विवेक, क्या शाश्वत है और क्या अशाश्वत है, इसका विवेक जागृत होने लगता है। बहुत ये बातें बड़ी अपने को प्रभु जी कितनी बार बोल चुके हो, क्या ये जागृत हुआ है? और अगर नहीं जागृत हुआ, जागृत हो गया है तो क्यों भक्त लोग भक्ति छोड़ दे रहे हैं? क्योंकि समझ ही नहीं आ रहा कि क्या शाश्वत है और क्या अशाश्वत है।
है ना। त्यक्त सर्व परिग्रह, परिग्रह का मतलब यहाँ प्रभुपाद अनुवाद किए हैं स्वामित्व। ये तो बड़ा स्पष्ट है कि मैं जगत में किसी कुछ भी वस्तु मेरी है, इस बात को वो छोड़ देते हैं, भगवान की है। शारीरम केवलम कर्मा, केवल वह शरीर के लिए कार्य करते हैं। क्या ये अर्थ है? नहीं, केवल शरीर धारण हो जाए उसके लिए, निर्वाह करने के लिए। इसको आगे के आचार्यों में पांचवें स्कंद में पांचवें अध्याय के दूसरे या तीसरे श्लोक में टीका में कह रहे हैं कि जीव गोस्वामी जी का कमेंट है कि वो कहते हैं केवल शरीर निर्वाह नहीं, भक्ति निर्वाह के लिए धन अर्जन करता है। शरीर निर्वाह करने के लिए बहुत कम चाहिए, लेकिन भक्ति निर्वाह करने के लिए कुछ चाहिए होता है। इस चीज को दूसरे अध्याय में भी भागवतम के विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर जी कहते हैं, हाँ लाभो जीव जाता में बता रहे थे कि भक्ति जो कर रहा है वह उसे भक्ति करने के लिए भी कुछ धन चाहिए, भगवान को पूजा करने के लिए, भगवान को भोग लगाने के लिए, तो वह धन वह अर्जित करता है और ताकि भगवान की सेवा हो सके। ये थोड़ा ध्यान रखना चाहिए, ऐसा नहीं कि एकदम बेयर मिनिमम पे चला जाए, तो भगवान की सेवा करने के लिए भी उसके पास कुछ नहीं। कुर्वन न आपनोति किल्बिषन, वो करते, ऐसा व्यक्ति कुछ सब कुछ करते हुए भी किल्बिष मतलब पाप को ग्रहण नहीं करता, प्राप्त नहीं होता। ऐसा ज्ञानी पुरुष पूर्ण रूप से संयमित मन तथा बुद्धि से कार्य करता है। संयमित मन का मतलब क्या हुआ? भगवान में अपने मन को, बुद्धि को लगाया हुआ है कि मैं भगवान का सेवक हूं, इसके लिए मैं पे कार्य कर रहा हूं। ये एक इंटरेस्टिंग चीज है ना। <clears throat> मैं इसको उदाहरण कई बार देता हूं कि मान लीजिए कोई पाकिस्तान का स्पाई यहाँ पे है, तो कार्य तो बहुत सारे करेगा, नहाएगा, धोएगा, ये करेगा, वो करेगा, लेकिन सम-, समय उसकी अवेयरनेस, चेतना रहती है कि मैं पाकिस्तान का स्पाई हूँ, इंडिया का नहीं हूँ। हो सकता है बीसों साल रह जाए, हो सकता है पूरा जीवन भारत में रह जाए, जासूसी करते हैं उसकी। अब उससे ये प्रेरणा लो कि उसकी कॉन्शियसनेस क्या है, उसकी पाकिस्तान कॉन्शियसनेस है कि नहीं, उसकी कॉन्शियसनेस बड़ी पाक है, <laughs> शुद्ध है, ऐसा कहा जाए। लेकिन यही चीज हमने यहाँ स्थापित करनी है। ये हम यहाँ के हैं नहीं, लेकिन यहाँ पे हमें भगवान के कुछ कार्य करना जब तक हम यहाँ पे हैं। जासूसी तो नहीं करनी है, लेकिन <laughs> भगवान का कार्य करना, ये बहुत महत्वपूर्ण है। मैं कई बार इस बात को बोला करता हूं कि जो व्यक्ति आपसे मिल रहा है वो मुझसे नहीं मिल रहा है। भाई जैसे हम लोग विभिन्न पंक्तियों में प्रसादम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो जो जिसको आप प्लेट में डाल रहे हो प्रसाद, उसको मैं नहीं डाल रहा हूं। उसकी प्लेट में प्रसादम किसको डालना है? आपको ही डालना है। तो प्लेट, प्लेट में प्रसादम डालने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है? माइक पे वो बता सकता है, बहुत सिंपल सा उत्तर है। आप तो सर्विंग रोज करते हैं, तो प्लेट में आप किसी के प्लेट में प्रसादम देना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहली कंडीशन क्या है? माइक पे बताइए।
आपके पास प्रसाद होना चाहिए।
होना चाहिए, आपके पास प्रसाद होना चाहिए, आपके बाल्टी होना चाहिए, चम्मच होना चाहिए। तो हम Bhagwad gita पढ़ेंगे ही नहीं, समझेंगे ही नहीं, तो लोगों को बोलेंगे क्या?
हाँ कृपा करेंगे, कृपा कृपा तो करोगे तो कृपा कुछ आपके पास कुछ होना तो चाहिए ना, सब्सटेंस। और यहाँ नहीं तो फिर हम, मैं ऐसा मानता हूँ, मैं ऐसा सोचता हूँ, वो बस ऐसा भाव, उससे हम किसी पे कृपा नहीं कर सकते। परंपरा के द्वारा बात बोलनी चाहिए, प्रैक्टिकली नहीं। आपको ज्ञान होना चाहिए Bhagavad gita का। प्रभुपाद जी बोल रहे हैं कि आपको ऐसा ज्ञान होना चाहिए जैसे लॉयर होता है ना साहब, ये यहाँ ये श्लोक वहां ये श्लोक, ऐसे करके हमें पता होना चाहिए। कभी किसी को भी गाइडेंस दें शास्त्र के आधार पर दें। जैसे वही भक्त ने पूछा गो सेवा के भागवत धर्म है, तो मैंने सीधे कोटेशन दिखा दी, महाप्रभु क्यों बोल रहे तदीय सेवा में आ रहा है। अब किसी और प्रचारक का कोई और मत हो सकता है, किसी और व्यक्ति का कोई और मत हो सकता है, वी गिव ऑल रिस्पेक्ट को भक्त हैं, लेकिन जहां तक शास्त्र की बात है शास्त्र को स्वीकार करना चाहिए। महाप्रभु स्वयं सनातन गोस्वामी को बोल रहे हैं, तो उसमें तो कोई डाउट नहीं रह जाता। हाँ, हम किस भाव में कर रहे हो अलग बात है। हम तो हरे कृष्ण मंत्र को भी कर्मकांड मान सकते हैं, है ना, एक अपराध भगवान के नाम के प्रति। ऐसे गाय को भी हम कर्मकांड के रूप में सेवा कर सकते हैं, लेकिन गाय को इस भावना में सेवा करें कि कृष्ण प्रसन्न होंगे तो भक्ति है, कोई इसमें विरोध? ठीक है। अपनी संपत्ति के सारे स्वामित्व को त्याग देता है और केवल शरीर निर्वाह के लिए कर्म करता है। इस तरह कार्य करता हुआ वह पाप रूपी फलों से प्रभावित नहीं होता। गीता भूषण। इन तीन श्लोकों में आरूढ़ व्यक्ति की अवस्था का वर्णन है जिसने ज्ञान निष्ठा के लक्ष्य की प्राप्ति कर ली, जिससे आत्मज्ञान हो चुका है। ऐसा व्यक्ति जिसके हृदय से फल की इच्छा निर्गित हो, निर्गत, निर्गत हो चुकी है, मतलब भोग की इच्छा है ही नहीं, कुछ जगत में, कुछ जगत में अपने लिए कुछ प्राप्त करने की इच्छा नहीं है, जिसका चित्त और देह वशीकृत है, चित्त और देह, मन और शरीर, मतलब बुद्धि के द्वारा नियमित है। ऐसा नहीं कि चित्त भोगों में जा रहा है या शरीर भोग के लिए लग रहा है, इसमें नहीं। जो वस्तुओं में ममत्व से मुक्त है, तो बड़ा स्पष्ट है कि वस्तुएं मेरी हैं, उससे भावना से मुक्त है, क्योंकि उसका उद्देश्य केवल आत्मा का अवलोकन मात्र है, तो ऐसा व्यक्ति कभी भी पाप को नहीं प्राप्त होता। आत्मा का अवलोकन मतलब आत्मा की अनुभूति, आत्मा का साक्षात्कार, ये फोकस होना बहुत जरूरी है। अब यही बात फिर से मैं बोलना चाहूंगा कि भगवान की भक्ति तो अमोघ है, मेरी श्रद्धा क्या है, श्रद्धा क्या है, कितनी है मैं नहीं बोल रहा हूं, ध्यान दीजिएगा, श्रद्धा क्या है ना, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, श्रद्धा कितनी है मैं नहीं कह रहा हूं, श्रद्धा क्या है, श्रद्धा क्या है मतलब इच्छा क्या है, श्रद्धानुसारेण अर्थात इच्छानुसारेण, श्रीधर स्वामी जी कहते हैं यादृशी यादृशी श्रद्धा सिद्धिर भवति तादृशी, भगवान विष्णु का वचन। मेरी श्रद्धा क्या है, मेरी इच्छा क्या है। बार बार मैं इस बात को रिपीट कर रहा हूं क्योंकि यही डिसाइडिंग फैक्टर है। कुछ लोग हरे कृष्ण मंत्र कर रहे हैं ताकि हमारे मन को अच्छा लगे, टेंशन थोड़ा मुक्त हो जाए, तो यही इच्छा है, यही प्राप्त हो रहा है।
ये चीज को अभी अक्रूर जी के उसमें प्रवचन में सनातन गोस्वामी जी टीका में लिखते हैं कि जो व्यक्ति मुमुक्षु है उसको भगवान संसार के भय से निवर्तन कर देते हैं। निवर्तन मतलब छुड़ा देते हैं जन्म मृत्यु के चक्र से। जो भोगी है उसको अभ्युदय देते हैं, मतलब स्वर्ग की प्राप्ति कराते हैं। और जो निष्काम है उनको अपना भक्ति का आनंद देते हैं। तो तीनों ही लोग भगवान का आश्रय ले रहे हैं, एक ही व्यक्ति का आश्रय ले रहे हैं। जैसे कल्प वृक्ष व्यक्ति को उसकी इच्छा के अनुसार देता है, ऐसे हम अपनी इच्छा के अनुसार भक्ति से लाभ प्राप्त करते हैं। ये बात आप समझ पा रहे हैं? अब मेरा एक प्रश्न है, ये इच्छा आएगी कहाँ से कि मुझे भगवान की भक्ति करनी है? वैसे बहुत सिंपल सा उत्तर है, लेकिन फिर भी हाँ, लेकिन ये रहस्यमय बात है। ये बात आएगी संग के द्वारा। जिन भक्तों की इस प्रकार की इच्छा है कि मुझे भगवत भक्ति ही प्राप्त हो, उनके संग के द्वारा हमको ये प्राप्त हो। इस संग बड़ा ट्रांसफॉर्मेशनल चीज है। जो व्यक्ति लगा पड़ा है कि भाई वो सारे कार्य जो कुछ भी कार्य कर रहा हो, उसकी इच्छा है कि मुझे भगवान के प्रेम प्राप्त हो जाए, भगवान का प्रेम प्राप्त हो जाए, इसी लक्ष्य में लगा है, सिंसियर एंड सीरियस जिसे कहा जाए। सिंसियर मतलब और कोई मोटिवेशन नहीं और सीरियसली भक्ति में लगा हुआ है, ऐसे संग से प्राप्त होगा। और इतना विवेक हो जाए अगर कि ये भाई इन लोग का हम संग कर रहे हैं, इनका थोड़ा गड़बड़ है, इनको शायद भक्ति नहीं, भक्ति चाहिए शायद लेकिन थोड़ा बाद में। जैसे एक भक्त विनोद कर रहे थे, कह रहे थे Krishna please purify my heart but not now, भगवान मेरे हृदय को शुद्ध कर दीजिए लेकिन अभी नहीं, <laughs> थोड़ी देर के बाद। तो ये अगर ऐसा है तो वो we still give them respect जो कुछ कर रहे हैं भक्ति, लेकिन भक्ति में तो हैं लेकिन भक्ति नहीं चाहते। क्या अर्थ है? भक्ति तो कर रहे हैं लेकिन ये चाहिए वो भी चाहिए वो भी, भक्ति कैसे भी करो ठीक है, वो सब सही बात है, लेकिन इस प्रकार का कोई भक्त है जिसकी, और अपने हृदय में भी देखना चाहिए मुझे क्या चाहिए और ये कैसे प्राप्त होगा। प्रभुपाद जी के ग्रंथ पढ़ करके, आचार्यों की कमेंट्रीज को पढ़ते हैं, टीकाओं को पढ़ते हैं, उनका संग प्राप्त होता है, श्रवण करते हैं, तो जो उसका हृदय की इच्छा है वह उसकी वाणी के द्वारा उसमें प्रवेश करके प्राप्त होती है। कितनी बार प्रभुपाद जी का आप तात्पर्य पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ मैं यहाँ पे गलत था और प्रभुपाद मुझे करेक्शन दे रहे हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। बड़े प्रेम से करेक्शन दे रहे हैं, गुस्सा भी नहीं हो रहे, बड़े प्रेम से करेक्शन दे रहे हैं, ये चीज ठीक नहीं। प्रभुपाद इसको बहुत, बहुत इंपॉर्टेंट है प्रभुपाद जी ग्रंथों को पढ़ना। ठीक है। यद्यपि वह अपने, मैं खाली इस बात पे बोला था, आप लोग आत्मा का अवलोकन मात्र लक्ष्य एकदम हमारा फोकस है। एक छोटी सी बात और, अगर आप दिल्ली से वृंदावन आ रहे हो तो लगातार आपको कुछ ना कुछ रिजेक्ट करते रहना पड़ेगा। क्या? वेरी नाइस स्टॉपेज। बहुत सारे जो गलियां कट रही ना इधर, कि यहाँ होटल में रुक जाओ या, या कोई और स्थान पे रुक जाओ, पलवल में रुक जाओ, वहां सेब पड़े हो सेब खा लो, अनार का जूस पी लो ना, बस में या गाड़ी में बैठे रहना है और रिजेक्शन करते रहना है। और एक बात और ध्यान रखनी है कि आपको दिख रहा है कि कौन सी रोड किधर जा रही है।
और आप जान रहे हो कि यहाँ मुझे इस रोड को नहीं पकड़ना है, मुझे यहाँ नहीं जाना है। ये देखिए, ये बात ध्यान रखिए, महाप्रभु इस बात को बोल रहे हैं। मैं खाली आपको उदाहरण के रूप में बोल रहा हूं कि भक्ति के साथ साथ जो उपशाखा है उनको पकड़ना है, पकड़ना है। पकड़ना मतलब नो, नोटिस करना कि क्या उपशाखा है। आज ही मैंने पूछा, आप खेती करने से काफी चीज समझ में आ रही है। हमने कहा, गेहूं में घास नहीं निकालनी पड़ती? हाँ साहब, घास निकालनी पड़ती है, नहीं तो गेहूं के गेहूं हाँ खरपतवार निकालनी पड़ती, नहीं तो गेहूं उगने नहीं देगा वो। एकदम पहला ही उत्तर था किसान का। तो सेम चीज, ये हमारे हृदय में कहीं पूजा लाभ प्रतिष्ठा की इच्छा आ रही तो उसे डिटेक्ट करके उसे उखाड़ फेंकना कि नहीं ये नहीं चाहिए मुझे। और ध्यान दीजिएगा कि ये भगवान कृष्ण इस प्रकार के प्रलोभन देंगे, भक्ति कर रहे हैं तो दिए जाएंगे। ये बहुत महत्वपूर्ण है। महाराज जी बता रहे थे ना, स्त्रियां सेवा करना चाहती हैं, सोचते हैं बहुत बड़े आप भक्त हो, ये वो पहला उनको विश्वास होता है हम उनको साधु की सेवा करेंगे हमारा उत्थान होगा। उत्थान का मतलब कुछ भी हो सकता है, इस प्रकार की होगा। या और लोग भी महान बापू पैर छूना चाहेंगे, महाराज बोल रहे थे बस रोक कर माला पहना देते हैं। <laughs> अभी तो कह रहे थे अपनी भक्ति का हम नाटक मात्र कर रहे हैं, फिर भी लोग इतना सम्मान करते हैं। तो इससे समझ लेना, इसको अंदर से ही रिजेक्ट करते रहना चाहिए विवेक से। तो ये ध्यान देना चाहिए, फोकस रहना चाहिए। इसीलिए श्रवण कीर्तन बहुत जरूरी है। यद्यपि वह अपने शरीर के निर्वाह के लिए भौतिक पदार्थों को एकत्रित करने के लिए कर्म करता है, फिर भी वह पाप से लिप्त नहीं रहता, क्योंकि शरीर धारण करने का उद्देश्य क्या है? आत्मा का अवलोकन, भक्ति करना। तात्पर्य पढ़िए, क्या नाम आपका? भूल के नाम है, नहीं, अनुपम कृष्ण। यस।
कृष्ण भावना भावित व्यक्ति कर्म करते समय कभी भी शुभ या अशुभ फल की आशा नहीं रखता।
एक छोटी सी बात बोलना चाहता हूँ, जैसे हमारे प्रभु जी हैं, ये जीले में नौकरी करना है, किस लिए? जीले के डायरेक्टर से प्रेम है क्या? नहीं, लोन चुकाना है। <laughs> तो अब देखिए, आप निरासक्त भाव से काम करते हो कि नहीं? आप लगता है कि जीले में कितना नुकसान हो रहा है, कितना उत्थान हो रहा है, कुछ नहीं, टाइम पास कर रहे हैं यहाँ पे, लोन चुके और यहाँ से निकले। एकदम स्पष्ट हो जाता है। मैं खुद भी एनटीपीसी में काम कर रहा था, क्यों भाई लोन चुकाना, फिर निकले यहाँ से। तो उसी प्रकार से भगवान के भक्त जो हैं वो जगत के कार्यों को करते हैं, लेकिन उनका उद्देश्य भगवान की प्रीति है। उनका आपका उद्देश्य क्या है? यहाँ पे रह करके भक्तों के संग रहे, प्रैक्टिकल अपने जीवन से शिक्षा लेकर के उसको अप्लाई कर लेना चाहिए भक्ति। पढ़िए।
उसके मन तथा बुद्धि पूर्णतया वश में होते हैं।
अच्छा, ये क्या मतलब है? शुभ या अशुभ फल की आशा नहीं रखता, इसका मतलब क्या है? अरे इन्हीं को, इन्हीं को माइक आपके हाथ में है, उत्तर बताइए क्या मतलब है? मैं ऐसे शास्त्र पढ़ता हूं तो बड़ा अच्छा लगता है। प्रश्न कीजिए कि क्यों? Let him give the answer.
शुभ कर्म का क्या फायदा होता है?
मतलब इससे उसको क्या मिलेगा?
भाई प्रतिष्ठा प्राप्त हो सकती है, स्वर्ग प्राप्त हो सकता है।
हाँ।
अशुभ से क्या होगा? नरक जाना पड़ सकता है। तो भक्त इस बारे में नहीं सोचते। इस बात में अर्जुन सोच रहे थे ना, मैं अपने गुरु को मारूंगा तो मेरे को नरक प्राप्त होगा, बाद में सोच रहे थे नहीं, भगवान के लिए कार्य कर। यस,
वह जानता है कि
जैसे महाराज बता रहे थे, क्या कह रहे थे, भाई ये प्रचार कर लेंगे तो ये बंधन लगेगा, कुछ लोग ऐसा बोलते हैं। महाराज ऐसे प्रवचन में बोल रहे थे, तो क्या बंधन हो या कुछ भी हो, भगवान के लिए प्रसन्नता के लिए हमें प्रचार करना है। प्रभुपाद जी इसको अपने तात्पर्य में लिखते हैं, अगर कृष्ण भावना के भक्त सोलह माला का जप करते हैं, चार नियमों का पालन कर रहे हैं, तो उनकी जो किताब बेचना, किताब बेचे इतना धन आया धन नहीं आया, यह भी उनके आंतरिक कृष्ण भावना के अनुशीलन से भिन्न नहीं है। मैं हिंदी में अनुवाद किया, their, their dealings with the material world in the sense of how many books were sold and how many books were purchased is not different from internal cultivation of Krishna consciousness, provided they chant the 16 rounds and follow regulative principles. इस बात को पकड़ के रखिए, यहाँ साधना में कमी हुई तो फिर हम कर्मी बन जाते। जैसे एक भक्त मुझे बता रहे थे कि पदयात्रा में एक भक्त था, वो सौ गीता करके आता था, लेकिन शाम को आके बीड़ी पीता था। <laughs> तो ये, ये कोई गीता का वितरण नहीं है, ठीक। वो चला गया, बहुत दिन तक भक्ति नहीं कर पाया।
वह जानता है कि वह परमेश्वर का भिन्न अंश है, अतः अंश रूप में उसके द्वारा संपन्न कोई भी कर्म उसका ना होकर उसके माध्यम से परमेश्वर द्वारा संपन्न किया होता है।
ये लाइन बहुत एक नंबर लाइन है, बहुत सुंदर लाइन है। देखो ना, हम, हम हाथ को हिलाते हैं तो हाथ के स्वतंत्र रूप से कार्य कर रहा है, बिल्कुल नहीं ना, पूरा शरीर का प्रयास उसके पीछे। बहुत सुंदर बात है। तो हम कुछ कह रहे हैं, जैसे भी मैं कुछ बोल रहा हूँ तो मैं भगवान के बारे में बोलना चाहता हूँ, ये मेरी इच्छा है, लेकिन क्या विचार आ रहा है, विचार कैसे वाणी के रूप में प्रस्तुत हो रहा है, इस पे हमारा कोई कंट्रोल नहीं। लगता जरूर है कि हम कंट्रोल कर रहे हैं, लेकिन बिल्कुल कंट्रोल नहीं। भक्त लोग बोलते हैं कि जो प्राय प्रवचन करते हैं, कभी वो सोचते हैं हम प्रवचन कर लेंगे तो उस दिन उस दिन प्रवचन ठीक नहीं होता है। अगर प्रार्थना में भाव से करते हैं तो भगवान की शरण लेकर के तो प्रवचन ठीक होता है। तो ये बात हमें समझनी चाहिए कि जो कार्य भी संपन्न कोई कर पा रहा है वो भगवान की शक्ति के द्वारा ही कर पा रहा है। यदि यद विभूति मत्सत्वम श्रीमद ऊर्जित एव वा तत्तत् देवावगच्छत्वम मम तेजोंश संभवम। गीता में आप जानते हो इस बात को। कोई भी विभूति, कोई भी कुछ कार्य कर रहा है, अब इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन एक और बात है कि अगर कोई व्यक्ति कोई भी अच्छा कार्य कर पा रहा है और हम उससे द्वेष कर रहे हैं, तो हम किससे द्वेष कर रहे हैं भाइयों? भगवान से। किसी से भी कोई द्वेष है और वह कोई भी अच्छा कार्य कर रहा है तो हम भगवान से द्वेष कर रहे हैं। और मान लीजिए हृदय में द्वेष आए तो कम से कम डिटेक्ट तो कर ले, ये भी बहुत बड़ा एडवांसमेंट।
बहुत बड़ा एडवांसमेंट। ठीक है,
जब हाथ हिलता है तो यह स्वेच्छा से नहीं हिलता, अपितु सारे शरीर की चेष्टा से हिलता है। कृष्ण भावना भावित व्यक्ति
एक छोटा सा बात बोलना चाहता हूँ। महाप्रभु जगन्नाथ रथ यात्रा में एक, एक भौतिक सा कुछ काव्य गाते थे जो लड़के लड़की के भाव को प्रकाशित करने वाला है। तो उस पे आधार, उसका जो असली भाव था उसके आधार पर जो श्रीमती राधा रानी का भाव कृष्ण के प्रति है उसको कविताबद्ध रूप में श्रील रूप गोस्वामी ने किया। और जब रूप गोस्वामी ने लिख दिए उसको तो महाप्रभु प्रेम से थप्पड़ मारे उनको। थप्पड़ मत तो शब्द नहीं कहना चाहिए, चप, चपत से लगाए। बोले कि तुमने मेरे हृदय की बात को कैसे समझा, इसे कैसे समझ में आ गया मेरे हृदय की बात। तो जहां तक मुझे स्मरण आ रहा, रामानंद राय जी वो बोलते हैं, कहते हैं कि आपकी कृपा के बिना कौन आपको समझ सकता है। तो महाप्रभु कहते हैं कि आ, हाँ, जब मैंने इनका नम्र व्यवहार देखा तो मैंने इनके ऊपर सारा शक्ति संचार किया। यही चीज सनातन गोस्वामी के इसमें था। सनातन गोस्वामी को दो महीने शिक्षा दिए, फिर बोले महा-, महाप्रभु को बोले आपने इतना आशीर्वाद दीजिए कि अपने चरण मेरे सर पे रखिए और आशीर्वाद दीजिए कि जो जो आपने बोला है वो मुझे स्फुरित हो। तो महाप्रभु अपना हाथ उनके ऊपर रखे। तो वस्तुतः भगवान की कृपा से ये सारा ज्ञान हमें समझ में आता है। मैं खाली ये बोल रहा था कि कोई व्यक्ति समझ पा रहा है, कुछ कर पा रहा है, तो किसकी कृपा से हो रहा है? भगवत कृपा से हो रहा है। ये बात समझना चाहिए। ये बहुत अच्छा बात है, भगवत कृपा बढ़िया चीज है।
कृष्ण
क्या श्लोक है वो? पंगु लंगायते गिरम, श्लोक कैसे शुरू होता है? नहीं, शुरुआत कैसे होता है? मूकम करोति वाचालम, कितना अद्भुत है। मूकम करोति वाचालम पंगुम लंघायते गिरम यत कृपा तमहम वंदे श्री गुरु दीनतारणम परमानंद मावम। भगवान गुरु, गुरु और कृपा, भगवान की कृपा से कोई कुछ भी कर सकता है। मुख व्यक्ति कैसे बोल सकता है? सब कुछ हो सकता है। सबसे बड़ा प्रमाण तो यही है कि नब्बे साल की उम्र में चैतन्य चरितामृत लिख दिया, इतना सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ, इतना अद्भुत ग्रंथ लिखा, एकदम कहीं कोई मिस्टेक ही नहीं, अद्भुत दिव्य ग्रंथ लिखा। प्रभुपाद जी भी धारणा किस प्रकार से लिखा है, जो बारह साल में लिख दी वो हम बारह सौ साल में समझ नहीं पाएंगे शायद, है कि नहीं? तो ये बड़ा
गौर गोविंद महाराज भी कहते थे कि blessing can make impossible possible.
Yes, और इसीलिए भगवान की कृपा, गुरु की कृपा का ही हम लोग यहाँ पे आत्मा का अवलोकन नहीं, उनकी कृपा प्राप्त करने का हम प्रयास कर रहे हैं। कृपा से हम समझ पाएंगे। यस, लेकिन बिना प्रयास के नहीं होएगी। ब्लेसिंग ही होती रहेगी तो फिर ठीक है, हम रजाई अच्छी है और जाड़ा भी चल रहा है और ब्लेसिंग प्राप्त हो जाएगी। God helps those who help themselves. पढ़िए।
कृष्ण भावना भावित व्यक्ति भगवत इच्छा का अनुगामी होता है, क्योंकि उसकी निजी इंद्रिय तृप्ति की कोई कामना नहीं होती।
अब चार बज गए, आज लग रहा है भगवान की इच्छा नहीं है कि मैं मंगल आरती जाऊं।
क्या क्या <laughs> और 9 बजे जब प्रसादम होता है तब तो कहेंगे लाग तो भगवान की इच्छा है कि मैं प्रसाद पाऊं, ऐसा नहीं होना चाहिए। यस,
वह यंत्र के एक पुर्जे की भांति हिलता डुलता है। जिस प्रकार रख रखाव के लिए पुर्जे को तेल और सफाई की आवश्यकता पड़ती है, उसी प्रकार कृष्ण भावना भावित व्यक्ति कर्म के द्वारा अपना निर्वाह करता रहता है, जिससे वह भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति करने के लिए ठीक बना रहे।
इस पे शास्त्री जी कुछ कमेंट करेंगे। शास्त्री जी कमेंट कीजिए आप। अच्छा, छोटे छोटे शास्त्री आप बताइए क्या कमेंट है इसके ऊपर? समझ नहीं आया? कितना सुंदर, हाँ बताइए, समझाइए।
नहीं, समझ में आ गया। बात यह है कि
प्रभुपाद जी कुछ एनालॉजी सेट कर रहे हैं।
ये कह रहे जैसे कि गाड़ी का ख्याल रखते हैं, राइट, गंतव्य तक पहुंचने के लिए। ये गाड़ी तो है पुर्जे जो बताया गया इसमें
देखिए, हम लोग भ-, भगवान को उपमा दी जा रही है पूरी गाड़ी की, और एक जीव का उसके एक नट बोल्ट से उपमा दी जा रही है।
इंस्ट्रूमेंट।
तो एक पुर्जा हो गया उसका एक छोटा सा एक पोर्शन। तो पुर्जे को तेल लगाना पड़ता है, तेल वेल ठीक रखना पड़ता है। पुर्जे की उपयोगिता भी होती है। कभी क्या, अभी जैसे सिंपल सी बात है, हमारे जीप का जो डीजल का ढक्कन है वो निकल गया था। अब ढक्कन के बारे में कभी नहीं सोचते, लेकिन जब ढक्कन टूट गया तो उसके बारे में सोचेंगे ना। <laughs> तो उसकी उपयोगिता है कि नहीं, मेरी बात समझ रहे हैं? छोटे से हर पुर्जे की उपयोगिता है। उसी प्रकार भगवान की सेवा में हर भक्त की आवश्यकता है, हर भक्त की आवश्यकता। भले भगवान सब कुछ अपने आप कर सकते हैं, फिर भी भक्त की आवश्यकता है। हर भक्त की, every living entity is needed. हर भक्त की आवश्यकता है संकीर्तन आंदोलन को प्रचार करने के लिए। एवरी डिवोटी, कोई यूजलेस नहीं है। अगर हम किसी को यूजलेस बोल रहे हैं तो हम स्वयं यूजलेस हैं। ये प्रभुपाद जी के शब्द। मतलब Prabhupada, this devotee is useless, you are useless, <laughs> you can not see that. आप उसके यूजफुलनेस को देख नहीं पा रहे हैं, वो एक अलग बात है। एवरी डिवोटी इज यूनिक, हर किसी में कुछ यूनिक चीज है जो भगवान को दे सकते हैं। तो हमें अब शरीर का निर्वाह किस लिए करना है? मैंने जैसे को बता रहा था, भगवान की भक्ति के लिए। भक्ति निर्वाहे ना ऐसा करके टीका में आया है। तो भक्ति के निर्वाह के लिए जो आवश्यक है वो करना जरूरी है। इसे, इसे सिंपल शब्दों में कहा जाता है डूइंग द नीडफुल, जो आव-, जो आवश्यक है वो कर लेना चाहिए। पढ़िए
अतः वह अपने प्रयासों के फलों के प्रति निश्चेष्ट रहता है। पशु के समान ही उसका अपने शरीर पर कोई अधिकार नहीं होता। कभी-कभी क्रूर स्वामी अपने अधीन पशु को मार भी डालता है तो भी पशु विरोध नहीं करता, ना ही उसे स्वाधीनता होती है। आत्म साक्षात्कार में पूर्णतया तत्पर कृष्ण भावना भावित व्यक्ति के पास इतना समय नहीं रहता कि वह अपने पास कोई भौतिक वस्तु रख सके। अपने जीवन निर्वाह के लिए उसे अनुचित साधनों के द्वारा धन संग्रह करने की आवश्यकता नहीं रहती।
ये थोड़ा समझ लीजिए, ये भौतिक वस्तु रखे, आपके पास स्मार्टफोन है, तो माइक में बताइए।
जी प्रभु जी।
अच्छा, मेरे पास है और लैपटॉप है, तो ये क्या बोल रहे हैं भौतिक वस्तु नहीं रखना?
जी प्रभु जी।
ये तो हम लोग धोखेबाजी कर रहे हैं।
नहीं नहीं, इनका इनका कनेक्शन किससे देख रहे हैं ये जरूरी है।
यस, ऐसी वस्तु को ना रखे जो हमें भोग के संपादन करने के लिए, भोग संपादन के लिए वस्तु नहीं रखनी। उसका कारण समझ लीजिए, जितनी वस्तुएं बढ़ाएंगे वो हर वस्तु हमको बोलती रहेगी मेरा उपयोग करो। तो जितनी वस्तुएं हमारे भगवान की भक्ति के लिए आवश्यक हैं बस उतना ही बढ़ाइए। रख लीजिए, आप एक स्वेटर पहन रहे हैं, दूसरा स्वेटर रख दीजिए, वो बोलता रहेगा मेरे को पहना नहीं बहुत दिन से। एक टोपी पहना है, दूसरी टोपी रख लीजिए, अरे कब पहनोगे मेरे को? तो हमारा चित्त जो है उन चीजों से भगवान से हटकर उन वस्तुओं में जाएगा। जितना हमें आवश्यक है उतना ही रखना चाहिए, और हमें बहुत कम आवश्यकता होती है, ठीक है ना? ये बात बोली जा रही है। यस, तो बहुत अच्छी बात भक्ति समेत संदूक भक्ति समेत महाराज बोले, भगवान के लिए सब कुछ अपने लिए सबसे कम।
अतः वह ऐसे,
बहुत अच्छा है ना? प्रभुपाद जी कितने सुंदर सुंदर मंदिर बनाए, अपने लिए कुछ नहीं, बहुत सिंपल जीवन। <laughs> एक बार एक सन्यासी बोले थे भक्ति वैभव महाराज, हो सकता है आप लोग सोचे कि सन्यासी के जीवन तो बहुत बढ़िया है, हमारे पास पचास सेट हैं मोजे के, क्योंकि इतने लोग <laughs> डोनेशन देते रहते हैं मोजा ये वो, लेकिन ये बहुत बड़ा हेडेक है, <laughs> सब लोग देते ही रहते हैं, तो ये कोई बहुत अच्छा जीवन नहीं है। वो उस तरह से मतलब कि बहुत सम्मान मिल रहा है, ये सारा कुछ हो रहा है, इस तरह से। ऐसे तो बहुत अच्छा जीवन। हाँ पढ़िए।
मैंने भी इस संबंध में महाराज भक्तिनाथ महाराज की बात सुनी थी, बड़ी सुंदर बात कह रहे थे कि जब आप खुद खूब भगवान को देते हैं तब आपको खुद ये समझ में आता है कि मुझे कितना कम चाहिए।
यस, बहुत अच्छा। और, और भगवान को देने की लालसा बढ़ती चली जाती है, वो कम नहीं होती। आप प्रचार करने सोचे कि आप दो लोगों को प्रचार करें, बहुत हो गया, बस बस एक को ही तो करना था, ऐसा नहीं है। आपकी इच्छा बढ़ती चली जाएगी, और लोगों को प्रीचिंग करें, और लोगों को कनेक्ट करें, भगवान की सेवा का जो लालसा वो बढ़ती चली जाती है। सेवा का बेनिफिट क्या है? सेवा, क्योंकि सेवा से सुख मिलता है। भुंजे सेवा सुख, सेवा के द्वारा ही भक्त को सुख मिलता है। तो जितनी वो सेवा करेंगे और सेवा करने की इच्छा होती है। ये बात पढ़िए।
अतः वह ऐसे भौतिक पापों से कल्मषग्रस्त नहीं होता, वह अपने समस्त कर्म फलों से मुक्त रहता है।
फिर स्टॉप है। श्रीमद भगवद गीता की जय, श्रील प्रभुपाद।